हाई एवरिवन वेलकम तो अचानल लॉलस्ट मैसल रितिक फाइनली ए लॉस्टोट्र फाइकल्टी ओफ लॉट्टी यू ए टोड़ेव इस दिटल गुर्चरन सिंग वसेश चलिए इस केस के फैक्ट समझते हैं इस केस में होता कि है एक सुन्दर होता है जो एक बड़ा बद को लेती है औरना पुलीज ओफिसर्स के भीच आपस में एक क्रिम्नु कॉंस्प्रेस्य किसमें जिसमें उसे यमुना के पास लाग करना उसका मुदर कर देजाता है तो इसकेस में फिर चार्ज़ृट्ट फाइल होती है पुलीस ओफिसर्स के खिलाफ स्पशिफिक्ली जिस को लगता कि ना उनका जो जो भी एविदेंस है उससे टैंपरिंग और बाकि जो भी रीजन्स होते हैं जैसे बीच में इंटरफिंट कॉस करना या प्रेजंट अपनी प्रेजंट शो करना कोट में इन सब चीजों में कोई भी दिक्कत नहीं होगी और वो अपनी प्रेजंट जबकि हाई कोट जो हो कहते है कि ना काफे चीजों को कंसीडरेशन में रखने चाहिए जैसे कि क्या पॉइंट जो होगे नेचर ऑफ उफेंस होगे और इन चीजों को मद्दे नजर रखते हुए जो हाई कोट है वो बेल कैंसल कर देती है तो मैंता जाता सुप्रीम कोट मे इस केस में इशू यही होता कि ना क्या पॉइंट जो है वो कंसीडरेशन में रखने चाहिए जिब हम नॉन बेलेबल ओफेंस में बेल देने की बात करते हैं चले आप इस केस में कोट के अबसर्वेशन को पड़ते हैं जिसमें ना सुप्रीम कोट इसमें कहते है कि कुछ प अबसर्वेशन कोट इसमें बेलेबल जिसमें जाने की बात जाएगा वह अपनी प्रेज़न शो नहीं करेगा कोट में वह एविदेंस के साथ टेंपरिंग करेगा लाइकली हुड ओफ रिपीटिंग और इस टेंपरिंग करेगा इसे विटने से भी तैंपरिंग हो सकती है history of the case as well as of the investigation investigation से वो tempering कर सकता है क्या investigation को कही नहीं की रोक सकता है या उसमें कुछ गड़बड हो सकती है और इस केस में ये court को बड़ा clearly लग रहा था कि being a police officer ये chances इन चीज़ों के होने के बहुत जाद है क्योंकि police officer आपस में investigation में कुछ दिक्कतें create कर सकते हैं वो witness के साथ क्योंकि इस केस में होता कि जब witness को examine किया जा रहा होता न तो starting में तो जो witness है वो hostile हो जाते हैं वो जो है prosecution की story को support नहीं करते हैं लेकिन और वो कहता है कि हम में starting में pressurize किया गया था क्यों क्योंकि जो इस केस में accused थे वो खुद police officer थे और इस चीज़ का होना तो बड़ा common है कि police officer जो है अपने ही जब अपने ही office में investigation हो जोगी तो वो उसमें tampering बढ़ी असानी से कर सकते हैं इन्हीं सब चीज़ों को consideration में रखते हुए जो supreme court थी उन्होंने high court के जो decision था उसे uphill किया और यही main payout point थे इस case में I hope आपको यह वीडियो अच्छे लगी हो और ऐसे हमारे landmark judgment की series को support करने के लिए आप हमारे channel को follow कर सकते हैं Thank you